आज हमारे वाइफ arbi patte का नया डिश बनाई है। गांव में अक्सर ये बनता है। तो सबसे पहले पत्ते को अच्छे से धुल लेंगे और धुलने के बाद साइड में इसको कर देना है। उसके बाद आता है अब मसाला। तो मसाला क्या है, धनिया है, लहसुन है, मिर्चा है, जीरा है, इसको पीस लेना है। अब आइए दूसरा स्टेप, ये है बेसन। बेसन में पिसा हुआ मसाले को डाल देंगे और उसके बाद इसमें पड़ेगा स्वाद अनुसार नमक। उसके बाद इसमें डालेंगे हल्दी और डालने के बाद अच्छे से फेंट लेंगे। फेंटने का मतलब है कि अच्छे से मिला लेंगे और ये बचा हुआ पानी था मसाले का डाल के। इतना ज़्यादा ढीला नहीं करना है और ना ही टाइट करना है। ज़्यादा टाइट भी नहीं हो और ज़्यादा ढीला भी ना हो, यानी गीला भी ना हो। उसके बाद आता है अब बारी बनाने का। तो पत्ते को पलट के रखेंगे जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं। वैसे रखने के बाद एक एक पत्ते पर इसको क्या करेंगे, पोत लेंगे। पोतने के बाद बढ़िया से पोतेंगे। एक पर पोत लिए, फिर दूसरा पत्ता उसके ऊपर रखेंगे, फिर उस पर पोतेंगे, फिर तीसरा पत्ता रखेंगे, फिर उस पर पोतेंगे और पत्ते को अलग अलग खसका के, ऐसा नहीं कि बस ऊपर नीचे ऊपर नीचे पोतना है। जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं, एक पत्ते को साइड में यानी दाहिने तरफ, एक पत्ते को बाएं तरफ, एक पत्ते को आगे पीछे, ऐसे करके पोता गया है। वैसे ही आप पोत लीजिएगा। और पोतने के बाद क्या करते हैं कि इसको लपेट देते हैं। देखिए जैसे हमारी वाइफ लपेट रही हैं इसको अच्छे से, और लपेटने के टाइम में भी बचे हुए जो मसाला है उसको साइड साइड में लगा देते हैं। और लगाने के बाद बढ़िया से अच्छे से इसको क्या करेंगे, लपेट लेंगे। लपेट लेने के मतलब है जैसे आ, एक सैंडविच टाइप इसको बनाएंगे। देखिए जैसा वीडियो में दिखाई दे रहा है, ऐसे ही इसको क्या करेंगे, लपेट लेंगे। और लपेटने के बाद इसको तकरीबन पाँच से दस मिनट इसको रख देती हैं साइड में। जितना भी पत्ता हो ऐसे ही आपको करना है। और गांव में इसको जो है एक एक तरह का जो है अलग ही इसका बोल है, तो छोड़िए जाने दीजिए, आगे हम बताते हैं। देखिए हमारे वाइफ जो है चार जो है सैंडविच टाइप यानी चार रोल बना ली हैं। और रोल बनाने के बाद क्या करेंगे, इसको अब एक चक्कू लेंगे और चक्कू से इसको पीस कर लेंगे, छोटा छोटा पीस करेंगे। अच्छे से पीस करना है ताकि फटे मत, इसका मसाला इधर उधर ना जाए। जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं कितना आसान तरीके से चक्कू के सहारे अच्छे से पीस कर पा रही हैं। अभी ये ना इसको जो है भाप से पकाया गया है और ना ही इसको तेल में पकाया गया है, अभी ये कच्चा है। उसके बाद नंबर आएगा इसको फ्राई करने का। ये ऐसे ही रहेगा सभी को काटने के बाद, यानी जितना आप रोल दिखे हैं इस सभी को काट लीजिए और काटने के बाद अब बारी आएगी इसको फ्राई करने का। ये फ्राई से ही एकदम कंप्लीट हो जाएगा, बन के तैयार हो जाएगा। तो सबसे पहले फ्राई पैन गरम हो गया है और गरम होने के बाद इसमें डाले हैं तेल, और तेल डालने के बाद एक एक करके डालना है और अच्छे से इसको पकाना है। और जो गैस का जो फ्लेम होगा, यानी गैस का जो आंच होगा, गांव में इसको आंच बोलते हैं, तो इसको स्लो रखेंगे। स्लो रखिए या मीडियम रखिए, ये हल्का सा स्लो रखिए। ये देखिए, ये हमारे जो है वाइफ एक नज़र होता है, पानी डाल के नज़र से उतारते हैं, यानी किसी का नज़र लग जाता है। ये गांव वगैरह में अक्सर ये आ, होता है। जब भी इस ऐसे चीज़ जब बनता है तो औरतें जो है नज़र उतारती हैं, क्योंकि ये गांव का सबसे अच्छा डिश होता है, बढ़िया डिश माना जाता है, वेजिटेरियन है। और दाल चावल सब्जी खा खाने के बाद जब मन ऊब जाता है तो घर के लोग ये बनाना शुरू करते हैं। और फिर इसको देखिए ढक्कन से ढक दिए और ढकने के बाद फिर से दो तीन मरतबा पलट देंगी और पलटने के बाद ये बन के तैयार हो जाएगा। ना इसको भाप की ज़रूरत है और ना ही इसको कचुम्बर जैसा बनाने का, उसका भी तरीका अलग होता है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा आप ज़रूर बताइएगा। और सबसे पहले ये बेल आइकन होता है, बेल आइकन मतलब जैसे घंटी दिखाई देता है, सब्सक्राइब कर दिया और बेल आइकन पे प्रेस कर दिया। अक्सर आप वीडियो में सुनते रहते हैं, इसका मतलब है जाना है कि वो जो सब्सक्राइब है आप उस पर क्लिक कर दीजिए, यानी क्लिक कर दो और बेल आइकन और जो घंटिया जैसे जो दिखाई देता वो घंटिया पर हथवा रख दो, यानी वो दबा दो। दबाइले से ये होता है, यानी दाबने से, दबा देने से ये हो जाएगा कि जब भी इस टाइप का वीडियो इस चैनल पर पड़ेगा तो सबसे पहले आप देख सकेंगे। तो है ना प्यारा डिश ये।